Hello guys and welcome to our channel. So आज के वीडियो के अंदर फिर एक बार स्टडी करेंगे Maclurin Series को। तीसरा लेक्चर और तीसरा एग्जाम्पल हम सॉल्व करेंगे। इसके पहले के वीडियो के अंदर हमने सॉल्व किया था log वन प्लस एक्स को Maclurin Series का यूज करके, और वो वीडियो के एंड में बोला था कि नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम e raise to x को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, उसका एक्सपांशन करेंगे Maclurin Series का यूज करके। जिन्होंने सॉल्व किया आंसर आ गया, कॉन्ग्रेचुलेशन, आप Maclurin Series के अंदर भी आगे बढ़ चुके हैं। जिन्होंने सॉल्व किया, ट्राई किया, अगर आंसर नहीं आया, कहीं पर अटक गए हो या फिर किसी को पता नहीं चला कि कैसे सॉल्व करना है, सो फिर एक बार आज स्टडी करेंगे। एक एक स्टेप ध्यान से देख लेना। हमारे पास तीन ही स्टेप है। सबसे पहले फंक्शन दिया होगा उसको लिखेंगे, उसके बाद उसके तीन डिफरेंशिएशन फाइंड करेंगे और जो भी तीन डिफरेंशिएशन होगा और जो फंक्शन होगा उसके अंदर x की जगह जीरो पुट करेंगे। आखिर में जो भी हमारे पास Maclaurin की सीरीज होगी उसके अंदर ये चार वैल्यूज को पुट कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो के अंदर, ध्यान से एंड तक बने रहिएगा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या दिया हुआ है, function f x equals to e raise to x. So हमको पता है कि जो भी फंक्शन दिया होगा वो सबसे पहले पहले स्टेप के अंदर हम लिखेंगे। सो हमारा आंसर यहां से स्टार्ट होगा। सबसे पहले हियर हमको क्या दिया हुआ है, सो दिया हुआ है कि यार f x equals to e raise to x. अभी हमको पता है हमारे पास सीरीज कौन सी है। ये video log one plus x जो इसके पहले के लेक्चर के अंदर हमने सॉल्व किया था, ये रही हमारे पास उसकी series f zero, f dash zero, f double dash zero, f triple dash zero, मतलब हमारे पास एफ जीरो आता है। सो यहाँ पर एफ एक्स है, एक्स की जगह क्या पुट करते हैं, जीरो पुट करते हैं। So f of zero equals to e raise to zero, e raise to zero, किसी की भी पावर अगर जीरो होती है तो आंसर ऑलवेज वन आएगा। सो इक्वल्स टू हमको आंसर क्या मिलेगा, वन। यहाँ तक कंप्लीट। अभी क्या फाइंड करेंगे, f dash of zero, f double dash zero, f triple dash zero, f dash x, मतलब एफ एक्स का differentiation, e raise to x का differentiation. E raise to x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, मैंने पहले ही बोला था, ई रेस टू एक्स का डिफरेंशिएशन होगा e raise to x as it is, x का एक्स के रिस्पेक्ट में वन होगा, मतलब total e raise to x का differentiation e raise to x ही होगा। अभी दूसरा और तीसरा डिफरेंशिएशन फाइंड करते हैं, इक्वल्स टू यहां पर भी क्या करेंगे, पहले डिफरेंशिएशन का डिफरेंशिएशन करेंगे तो दूसरा डिफरेंशिएशन मिलेगा। So e raise to x का differentiation e raise to x मिलेगा। तीसरा डिफरेंशिएशन फाइंड करेंगे तो भी क्या मिलेगा, ई रेस टू एक्स। चौथा, पांचवा, सब डिफरेंशिएशन क्या मिलेंगे, ई रेस टू एक्स ही मिलेंगे। सो अभी फाइंड करेंगे f dash of zero, f dash zero, e raise to zero, e raise to zero यानी कि one equals to f double dash zero equals to e raise to zero equals to one. Complete. काफी सिंपल एग्जांपल है, मैंने पहले ही बोला था। एफ ट्रिपल डैश एक्स मतलब f triple dash zero, e raise to x, so e raise to zero, किसी की भी पावर जीरो मतलब आंसर वन। ये क्या किया, सबसे पहले फंक्शन जो था एफ एक्स और एफ जीरो, बाद में उसके तीन differentiation x equals to zero put करके हमने फाइंड कर दिए। पहला स्टेप हो गया, ये हो गया दूसरा स्टेप तीन डिफरेंशिएशन के साथ। अभी तीसरा और आखिरी स्टेप क्या करेंगे, सीरीज लिखेंगे, सीरीज के अंदर ये चारों वैल्यूज को पुट कर देंगे। सो By Maclaurin series, by Maclurin's series, Maclurin's series, Maclaurin series हमारे पास कौन सी है, अभी तो मुंह जुबान याद हो चुकी है। So f x equals to f zero plus f dash of zero plus f double dash zero plus f triple dash zero plus series आगे तक बढ़ती जाएगी। यहाँ पहला स्टेप सिंपल, फिर आएगा एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर x square by two factorial से और x cube by three factorial से, जितनी पावर होगी उतना नीचे फैक्टोरियल होगा। सो एफ एक्स हमारे पास क्या है, फंक्शन क्या दिया हुआ है, f x equals to e raise to x. So f x की जगह नीचे पुट करेंगे e raise to x equals to f of zero, f of zero equals to हमारे पास है वन, एक्स रहेगा as it is, f dash of zero हमारे पास क्या है, एफ डैश ऑफ जीरो हमारे पास है one, so one plus x square by two factorial into f double dash of zero, double dash of zero one as it is, plus x cube by three factorial और f triple dash of zero, triple dash of zero क्या मिलेगा वन, प्लस सीरीज आगे तक बढ़ती जाएगी। So e raise to x equals to one, x को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, सो एक्स वन को x square by two factorial के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, वन को फिर एक बार इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, so x cube by three factorial. अभी सीरीज को अगर हमको और आगे लिखनी हो तो क्या लिख सकते हैं, वन आ गया, एक्स आ गया, x square by two factorial, x cube by three factorial, तो प्लस एक्स की power four by four factorial plus x की power five by five factorial, क्योंकि सारे टर्म यहाँ पर हमारे पास पॉजिटिव थे तो यहाँ पर भी हमने प्लस लिखा। जितनी पावर होगी एक्स की पावर टू तो टू फैक्टोरियल, अगर थ्री पावर तो थ्री फैक्टोरियल, फोर पावर तो फोर फैक्टोरियल और फाइव पावर तो फाइव फैक्टोरियल, एक्स की power five by five factorial. और भी आगे अगर लिखनी है तो लिख सकते हैं। बाकी ये क्या आ गया हमारा आंसर। अगर इसके आगे x की power six by six factorial, x की power seven by seven factorial, वो सब काफी बड़ा हो जाएगा, यहाँ तक कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अगर x की पावर फोर तक रखेंगे या फिर थ्री तक रखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, हमारा आंसर सही गिना जाएगा। सो ये हो गया ई रेज टू एक्स का एक्सपांशन Maclurin's Series के थ्रू। काफी छोटा सा वीडियो था, मैंने बोला था कि काफी सिंपल सा एग्जाम्पल है। सो ये हो गया Maclurin's Series के through f x equals to e raise to x का एक्सपांशन कैसे करना है, उसकी सीरीज को कैसे फाइंड करनी है, ठीक है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे आपको ये सीरीज मुंह जुबान याद रखनी होगी, ठीक है। ये काफी देखिए सिंपल सीरीज है, लेकिन ऐसे ही सारी सीरीज एक जैसी है, ठीक है। जैसे हमने लॉग वन प्लस एक्स के अंदर देखा, कॉस एक्स की सीरीज देखी, फिर ये ई रेस टू एक्स की सीरीज देखी, सारी जो सीरीज है वो एक जैसी ही है, इसलिए याद रखने में थोड़ी दिक्कत होती है। बाकी अगर ये एक सीरीज याद रखनी है तो काफी सिंपल है, वन प्लस एक्स, जितनी पावर उतना फैक्टोरियल, जितनी पावर उतना फैक्टोरियल, जितनी पावर उतना फैक्टोरियल, और बाकी सारे के सारे टर्म पॉजिटिव। यहाँ तक कंप्लीट हो गया। आज के वीडियो के अंदर हमने Maclurin's Series के through e raise to x का एक्सपांशन किया। एक और एग्जांपल को सॉल्व करना है, इसके नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इसको सॉल्व करेंगे। ये रहा उसका question, e raise to sine x का हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन करेंगे, दो बार तीन बार डिफरेंशिएशन करेंगे, फिर सारी वैल्यू को क्या करेंगे, जो भी हमारे पास Maclurin series है उसके अंदर सारी वैल्यू को पुट कर देंगे, हमारा आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर ये एग्जांपल को सॉल्व करना है, f x equals to e raise to sine x, ये हमारा फंक्शन है, ठीक है। ई रेस टू एक्स का डिफरेंशिएशन आपको पता चल गया। अभी e raise to sine x का डिफरेंशिएशन कैसे होगा वो मैं आपको एक बार समझा देता हूं। देखिए e raise to sine x equals to e raise to x का क्या होता है, ई रेस टू एक्स होता है, लेकिन यहाँ एक्स की जगह क्या दिया हुआ है, sine x. So e raise to sine x का होगा e raise to sine x और एक्स की जगह क्या दिया हुआ है, sine x. So sine x का डिफरेंशिएशन करेंगे, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, कॉस एक्स। यहां तक कंप्लीट हो गया। अभी हम इसका आगे और डिफरेंशिएशन करते जाएंगे, वो कैसे करेंगे, फर्स्ट स्टेप वैसे का वैसा, दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस दूसरा वैसे का वैसा और पहले का डिफरेंशिएशन। मैंने आपको बता दिया कैसे सॉल्व करना है, आप खुद से ट्राई कीजिए, सॉल्व कीजिए, अगर आंसर आ जाता है तो ठीक, नहीं तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इसको सॉल्व करेंगे। बाकी ट्राई कीजिएगा, बैठे मत रहिएगा, ठीक है, प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो ये हो गया तीसरा lecture e raise to x का एक्सपांशन बाय Maclurin series. आज के वीडियो के अंदर यहां तक, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम सॉल्व करेंगे e raise to sine x वाला एग्जांपल। बाकी कोई भी डाउट हो तो बिंदास कमेंट में अंदर बताना, आपको फटाफट से उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से करना, और अगर चैनल पर नए हो, फिर एक बार बोल रहा हूं, नए हो या पुराने, चैनल को सब्सक्राइब फटाफट से कर दीजिए। And thanks for watching guys.